हेलो एवरीवन, कैसे आप सब? Welcome to my channel Swati vlog Faridabad. और आज है मंडे और आज है Ahoi Ashtami और मैंने भी fast रखा है। और जो ये वाला जो fast है ये बच्चों के लिए किया जाता है और मेरा जो चौथा व्रत है ये वाला जो आज मैं रख रही हूँ। और अभी जो है मैं तैयार हो चुकी हूँ, बस अभी करूँगी मैं पूजा। तो बस मैं सोची चलो व्लॉग यहाँ से मैं शुरू कर देती हूँ, फिर चलती हूँ पूजा करने के लिए। तो पहले पूजा कर लेते हैं। और अभी जो है मैं बैठ गई हूँ पूजा करने के लिए। तो सबसे पहले जो मैंने करवा चौथ का यहाँ पे कैलेंडर लगा रखा था वो मैंने हटा दिया है। उसके बाद जो होई माता का कैलेंडर मैं लेके आई हूँ वो मैं यहाँ पे लगा रही हूँ। और उस दूसरे वाले को फोल्ड करके अच्छे से मैं रख दूँगी, जो कि अगली बार भी मेरे काम आ जाएगा। तो अभी यहाँ पर ये एक एक करके सामान मुझे लेके मैंने तैयार करके रख दिया था किचन में, तो ये एक एक सामान करके लाते रहे। तो सबसे पहले तो जो ये कमोई होती है इस पर मैंने कलावा बांध दिया है और उसके ऊपर मैंने ये चावल रख दिए हैं। जितना भी ये सामान मैंने फ्रूट्स, मिठाई, ये चावल रखे सब मैं ये पंडित को, पंडित जी जो है उनको दे दूँगी। और यहाँ पर मैं टीका कर रही हूँ सबसे पहले गणपति जी को, लक्ष्मी जी को, होई माता को। और जितना मुझे पता है सिंपल तरीके से उसी तरीके से बस मैं यहाँ पर पूजा कर रही हूँ। और कहानी मुझे कोई सुनाने वाला तो है नहीं, और यहाँ पर मैं खुद ही कहानी सुन लूँगी, पढ़ लूँगी और सुन लूँगी। और बस यहाँ पर मैंने जो है दिया भी जला दिया है। और बस मुझे अभी कहानी जो है हाथ में थोड़े से चावल लेके और कहानी जो पढ़नी है मैं वो शुरू करूँगी। और ये इसमें ना दो कहानियाँ होती हैं, करवा चौथ, उसमें करवा चौथ में भी दो कहानी थी और इसमें भी होई के में भी दो कहानियाँ हैं, तो वो मैं पढ़ लूँगी। और इस बुक में ना सब लिखा रहता है किस तरीके से पूजा करनी है, क्या-क्या सामान चाहिए, सब इसमें लिखा रहता है। तो बस मैं थोड़ा बहुत उसी तरीके से कर रही हूँ। और कमोई में जो हम जल भर के रखते हैं वो दिवाली वाले दिन यूज़ होता है, सफाई में पूरे घर में इसका छिड़काव होता है, अपने सफाई में यूज़ करना होता है इसका जल। अभी ये नहीं पता कि छोटी दिवाली वाले दिन होता है या बड़ी वाले दीपावली वाले दिन होता है, ये मुझे अपनी बड़ी बहन से या मम्मी से मुझे पूछना पर जो है मेरी पूजा वो है जो मैंने कहानी पढ़नी थी वो हो चुकी है।
यहाँ
बस जो लोटे में जल है वो मैं सूर्य भगवान को दूंगी। और सूर्य भगवान को जैसे कि अभी यहाँ पे बालकनी में हम लोग बीच बीच में आते रहते तो पैरों में लगेगा पानी, तो वो वाला जो जल है वो मैं तुलसी जी में दे दूँगी। और यहाँ पर आ गई हूँ मैं अब किचन में, और मैंने चाय बनने के लिए रख दी है अपने लिए। कहानी सुन के चाय पी लेते हैं इस वाले fast में, तो हमेशा ही मैं पीती हूँ, तो मैं चाय पीऊँगी, कुछ फ्रूट्स खा लूँगी इस टाइम पे। और कुछ डब्बे मैंने जो साथ के साथ खाली होते हैं ना, मैं मतलब कि धुलवा लेती हूँ। और जब जैसे कि नहीं लगी थी बर्तन साफ़ करने वाली तो मैं खुद धो लेती थी साथ के साथ, क्योंकि फिर मैं एक्स्ट्रा बहुत सारा काम हो जाता है। फिर एक बार में सारे डब्बे धो तो उसमें बहुत टाइम लगता है। जो जो खाली हो साथ के साथ धो के साफ़ करके अच्छे से रख दो तो सही रहता है। तो मैं वही जो सूख गए हैं इनको भी, ये जो दो खाली हैं शीशे वाले वो भी रख दूँगी और एक यहाँ पर एक प्लास्टिक का है उसको भी रख दूँगी। और मैं अब जो मैंने दूध चढ़ा रखा था उसमें मैंने पत्ती और जो कि खांड है वो डाल दूँगी। और कई लोग सोचते हैं कि खांड डालने से ना चाय फट जाती है, तो मेरी तो आज तक नहीं फटी है। और मैंने कुछ महीनों से ही शुरू करी है, अप्रैल के महीने से ही मैंने जो खांड है वो शुरू की है, अप्रैल या मई के महीने से, क्योंकि जब तभी मुझे पता लगा था कि हाँ मुझे शुगर है, तो तब मैंने खांड की मतलब यूज़ करना शुरू कर दिया था। चीनी यूज़ नहीं करती हूँ मैं चाय में, तो खासकर दूध हो चाय हो, और दूध भी पीना तो मैं ऐसे बिना चीनी या खांड डाले मैं पी लेती हूँ। और चाय में खांड डालने से ऐसा नहीं है कि टेस्ट जो है वो अलग हो जाता है, क्योंकि पहले सब लोग खांड ही यूज़ करते थे, ऐसा नहीं कि चीनी यूज़ करते थे। और ये डब्बा जो है तीन का सेट है, ये भी मैंने साफ़ करवा लिया है, क्योंकि इसके अंदर एक के अंदर तीन डब्बे हैं ये। यहाँ पर मेरी चाय जो है वो भी उबल गई है, बस अब मैं छान लूँगी इसको भी। और आप सभी को अगर मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो इसको लाइक ज़रूर करना, शेयर कर देना दोस्त और फैमिली में। और पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना बेल आइकन के साथ में, क्योंकि बेल आइकन के साथ में करें नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचेगा। और बस यहाँ पर चाय मेरी बन गई है, मैं छान रही हूँ। इंस्टाग्राम पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हो, मेरी इंस्टाग्राम की आईडी जो है वो है Swati blog Faridabad, तो उसको भी आप फॉलो कर लीजिए, क्योंकि उस पर भी मैं बहुत अच्छी अच्छी रील्स बनाती रहती हूँ। अच्छी या बुरी वो तो आप लोग कमेंट के ज़रिए मुझे बता सकते हो। मैं साथ के साथ ये है कि स्लैब जो है अपनी साफ़ करती रहती हूँ, जितनी बार भी किचन में आती हूँ कुछ भी काम करती हूँ, ये नहीं कि मैंने सफाई वाली लगा रखी है तो उसके भरोसे मैं छोड़ दूँ, साथ के साथ कर देती हूँ। अगर वो भी करती है तो एक बार मैं उसके बाद भी एक बार ज़रूर कर लेती हूँ, क्योंकि मुझे थोड़ा सा वहम रहता है इस वजह से। और बर्तन भी जितने भी हम धो धो के वो इस्तेमाल करते हैं, जितने भी कर सकते हैं, जैसे कढ़ाई है, कुकर है, ग्लास है, ये सब चीज़ें। प्लेट तो मैं नहीं धोती हूँ, लेकिन हाँ जो धो के मैं यूज़ कर सकती हूँ वो कर रही हूँ। यहाँ पे मेरी चाय जो है वो बन गई है और अभी आराम से मैं चाय पीऊँगी थोड़ी देर बैठ के, और फिर टीवी देख रही हूँ। और मैं देखती हूँ दो सीरियल, एक तो ये वाला ये रिश्ता क्या कहलाता है, एक अनुपमा। तो अभी जो है मैं देख रही हूँ ये रिश्ता क्या कहलाता है, तो दो तीन दिन के एपिसोड मेरी हो गए थे। तो वो चाय पीने के बाद मैं अभी इनको बोल दिया कि थोड़ी सी मेरी यहाँ पे वीडियो बना दो कि मेरा लुक दिखाओ, मैंने आज कैसा सूट पहना है, कौन सा सूट, चूड़ियाँ। तो ये वाली चूड़ियाँ पहनी है, मैच तो इतनी नहीं हो रही है, मेरे पास पहले से ही रखी थी, तो मैंने थोड़ा सा जुगाड़ कर लिया है। तो बस इन्हीं से जो मेरा काम है वो चल गया है। और ये बोल रहे थे ये इस सूट के साथ तो चुन्नी लग नहीं रही है, मैं कहा आजकल ऐसी ही आती है कंट्रास्ट में।
और मेरा सूट जो है वो कैसा लगा आप लोगों को? यहाँ पर बाजू पे मैंने ये वाला जो डिज़ाइन है वो करवाया है इस सूट पे और सिलवार वाला बनवाया है ये सूट, जो कि जो पंजाबी पटियाला जो भी बोलते हैं उस तरह का ये सूट बनवाया है मैंने। तो सिलवार वाले थोड़े से अजीब लगते हैं मेरे ऊपर, तो मैंने यहाँ पे छोटे और ऊंचे जो पोंचे होते हैं वो बनवाए हैं। और नीचे भी सूट में जो पंजाबी लेस होती है वो है और दुपट्टे में भी चारों तरफ वही लेस है। और ये वाला जो लुक है मेरा, आप लोगों को कैसा लग रहा है, मेरा सूट कैसा लग रहा है तो ज़रूर बताना। यहाँ पर मैं जब भी इनको इस तरीके से वीडियो बनाने के लिए बोलती हूँ ना, जब मैं पूरा दिखाती हूँ, मेरा सूट पूरा दिखा दो, ये कर दो, तो यहाँ पे थोड़ी सी हमारी टेंशन ज़रूर हो जाती है, क्योंकि जिस तरीके से मैं कहती हूँ वीडियो बनाने के लिए, ये वो उस तरीके से बनाते नहीं है, क्योंकि जैसे मैं दूसरों की देखती हूँ तो ये कह रहे हैं जैसे मैं बना, मेरे से बन रही है मैं वैसे ही बना रहा हूँ। तो थोड़ा सा यहाँ पे हमारी नोक झोंक जो है वो शुरू हो गई है। लेकिन अभी जो मैं एडिटिंग करते हुए देख रही हूँ तो मुझे लग रहा है हाँ अच्छी बनाई है, ठीक बनाई है। और यहाँ पर मैं अपने इयरिंग दिखा रही हूँ, ये वाले भी मैंने पहली बार ही पहने हैं, बहुत टाइम पहले से मैंने लेके रखे रखे थे। और ये है मेरा पूरा सूट का लुक। अब हो गई है शाम, तो यहाँ पे मैं खाना बनाने की तैयारी कर रही हूँ। सब इन्होंने काट के मुझे दे दिया है, आलू दे दिए थे और गोभी है वो भी। तो आज मैं थोड़ी सी अलग तरीके से आलू गोभी की सब्ज़ी बना रही हूँ, थोड़ा फ्राई करके। रोज़ रोज़ तो इस तरीके से अच्छी नहीं लगती है क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें तेल होता है, इस वजह से। सबसे पहले मैंने आलू को फ्राई कर लिया है, उसके बाद जो गोभी है उसको भी मैं फ्राई कर लूँगी। हल्का सा इसमें ब्राउन ब्राउन सा कलर आ जाएगा ना तो वो अच्छा लगता है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा सा कहीं कहीं आ जाता है तो वो देखने में बहुत ही अच्छा लगता है, टेस्टी लगता है खाने में भी ये वाली सब्ज़ी। जब कोई इस तरीके से सब काट के तैयार करके दे देता है ना तो बहुत ही आसान काम हो जाता है। तो ये जो थोड़ा सा इसमें तेल बचा था उसी में मैंने जीरा और हींग डाल दिया, अभी हरी मिर्ची डाल दी है, जो प्याज है वो डाल दिया इसमें। इसको मुझे ब्राउन होने तक मैं इसको भून लूँगी, थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए, हल्के हल्के से ये ब्राउन हो जाए तब तक मैं इसको भून लूँगी। यहाँ पर जो आलू है, गोभी है वो पूरी फ्राई हो चुकी है, वो दिखा रहे थे अभी ये। तो यहाँ पर जो मेरी प्याज है वो फ्राई हो गए हैं, तो उसमें मैं मसाले डाल रही हूँ। आज थोड़े से मैंने इसमें सब्जी मसाला और थोड़ा सा गरम मसाला भी डाला है, नहीं तो मैं नहीं डालती हूँ। और सारे मसाले डाल के, जैसे कि धनिया पाउडर, हल्दी, नमक, ये सब मसाले मैंने डाल दिए हैं इसमें। उसके बाद गोभी और ये जो मैंने फ्राई करके रखी थी आलू वो भी डाल दिए, फिर कसूरी मेथी डाल दी, अच्छे से इसको मिक्स कर रही हूँ। और अभी मटर थे थोड़े से, मैंने वो भी डाल दिए, फ्रोज़न मटर है इसलिए थोड़ा सा लास्ट में ही डाले हैं मैंने। टमाटर जो है मैं अब काट रही हूँ, अब डाल रही हूँ इसमें, जो कि थोड़ा सा मोटा मोटा सा काट के।
तो बस इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालूँगी और बहुत ही जल्दी ये सब्ज़ी बन जाएगी। बस ढक दूँगी इसको और बीच बीच में बस इसको मैं चेक करती रहूँगी। और यहाँ पर देखिए सब्ज़ी का कलर कितना अच्छा आया है और सब्ज़ी हमारी जो है बन चुकी है। मैंने गैस बंद कर दी है तो थोड़ा सा और मैं पास से दिखा रही हूँ, क्योंकि जब चीज़ें अच्छी बनती हैं उसको दिखाने का मज़ा ही अलग होता है। बहुत ही टेस्टी बनी है सब्ज़ी। पर ये हलवा बनने की तैयारी शुरू हो गई है तो कढ़ाई में घी डाल दिया है, यहाँ पर सूजी डाल दी है। तो हलवा तो यही बनाते हैं, मैंने पहले ही बताया था जब नौमी वाले दिन भी या मेरी मम्मी आई थी तब मम्मी ने बनाया था, क्योंकि मुझसे हलवा नहीं बनता। मुझे ना पानी का अंदाज़ा नहीं होता आज तक मैं कितना पानी इसमें डालूँ। इनको भी इतना नहीं है, लेकिन हाँ ये बना लेते हैं, मुझसे नहीं बनता। मैंने बहुत बार है ना कोशिश करी है, आपके साथ शेयर नहीं किया, लेकिन बीच बीच में मैं कोशिश कर मतलब कि देख करती रहती हूँ तो मुझसे हर बार ही कुछ ना कुछ इसमें गांठें पड़ जाती हैं या फिर अच्छे से वो सूखा सूखा सा अजीब सा बनता है, बिल्कुल खाया नहीं जाता है, फेंकना ही पड़ता है वो। और यहाँ पर जो है बेसन वो है भुन चुका है, लेकिन सब कहते हैं कि हलवा बनाना बहुत ही आसान है, पर वही मुझसे नहीं बनता है। कोशिश तो की है और मैं लगातार कोशिश करती रहूँगी शायद बन भी जाए, लेकिन मैं खुद ही हार मान जाती हूँ। तो यहाँ पर जो सूजी है वो अच्छे से ब्राउन हो चुकी थी, उसके बाद यहाँ पर पानी जो है वो डाल दिया है। तो बस इसको अच्छे से मिक्स करना है। ये बनाते हैं तो बिल्कुल भी देखो गांठें नहीं है इसमें, और मैं डालती थी तो गांठें हो जाती है। यहाँ पर किशमिश डाल दी है इन्होंने, तो इनको अच्छी लगती है किशमिश, तो वो डाल दिया है। और अभी बस ये थोड़ा सा सूख जाएगा पानी, तो अभी देखो जैसे कि सूख गया है तो इसमें चीनी ऐड कर देंगे यहाँ पर। तो चीनी जो है, और जब मैंने खाया ना हलवा बहुत ही टेस्टी बना है और बहुत ज़्यादा मीठा नहीं है, बिल्कुल हल्का सा मीठा है, जो कि आप खाओ तो मतलब बार बार में लेने का मन करे, एक बार में ऐसा नहीं कि बस अब और नहीं। तो हल्का सा मीठा है इसमें, बहुत ही अच्छा लग रहा है। और इस वक्त पे जो नारियल का जो बुरादा होता है वो खसखस जिसको बोलते हैं, वो है मेरे पास पैकेट रखा हुआ था, तो वो भी इसमें डाल दिया है। इसका भी टेस्ट है ना बहुत ही अच्छा लग रहा था। और वैसे जो जो नारियल आता है उसको भी कद्दूकस के डालो, उसका भी टेस्ट अच्छा आता है। तो इसमें इन्होंने डाल दिया है और बस अच्छे से मिक्स करने करना है। और ये बस हलवा जो हमारा बन के है तैयार हो गया है। बहुत ही यमी यमी टेस्टी टेस्टी सा हलवा बन के सूजी का तैयार हो गया है। यहाँ पर इन्होंने गैस बंद कर दी है और अभी जो है इन्होंने आटा गूंद दिया है। तो मैं मैं बोली रोटी मैं बना देती हूँ, ये तो मना कर रहे थे, लेकिन मैंने बोला नहीं मैं बना देती हूँ। और मैं आज ऐसा लग रहा है कि बहुत टाइम बाद जो कि रोटी बना रही हूँ। मम्मी आई थी तो मम्मी बना रही थी, नहीं तो यही रोटी बनाते थे, यही आटा गूंदते थे, मैं सब्जी सब्जी बनाती थी।
यहाँ पर जो मेरी रोटी है वो अच्छे से फूल नहीं रही थी, मतलब थोड़ी थोड़ी सी फूली, थोड़ी नहीं फूली पूरी अच्छे तरीके से। तो मैं इस रोटी को बार यहाँ पे बोल भी रही थी, मैं करवा अच्छे से बेइज्जती करवा मेरी कि फूल मत। और जब मैंने इंस्टाग्राम पे रील डाली ना उसमें रोटी फूल गई, और जब मैं यहाँ पर अभी बना रही हूँ ना तो फूल नहीं रही। जैसे इन्होंने वीडियो बंद करी मेरी रोटियाँ फूलनी शुरू हो गई। मैं कहा ये भी यहीं पर मेरी बेइज्जती करवानी है इन रोटियों को, तो यहाँ पे फूल नहीं रही है। मैं कहा देखो दूसरी रोटी भी नहीं फूल रही है ये। और यहाँ पर मैं इनको बोले जा रही हूँ कि मेरी आदत है ना बिल्कुल ख़राब कर दी है, आ, मेरी मतलब कि सारा काम खुद ही करते हो, मैं इतना नहीं करती हूँ, तो मुझे आराम दे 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 के इस वजह से। और खाना जो है वो पूरा बन चुका है हमारा सिंपल सा। यहाँ पे मैं शाम की जो है पूजा करना शुरू कर दिया है, तो बस अभी शाम की पूजा कर रही हूँ। तारे भी अभी निकल गए हैं और होई माता के सामने भी मैं प्रार्थना कर रही हूँ, दीपक जला दिया है शाम के टाइम भी मैंने। और मैं प्रार्थना कर रही थी कि मुझसे कोई गलती हो तो होई माता मुझे माफ़ करना, और जैसे मेरी सुनी है वैसे ही सबकी सुनना, सबके घर में खुशियाँ लेके आना और सब कुछ बस ठीक ठाक अब हो जाए। और बस यहाँ पर मैंने तुलसी जी की भी पूजा कर ली है और बस जल चढ़ाऊँगी यहाँ पर। और अभी मैं अपना खाना निकालने लग गई हूँ। इन्होंने तो मना कर दिया मैं अभी नहीं खाऊंगा, तू खा ले अपना, मेरा इंतज़ार मत कर। और तो मैं कभी इंतज़ार भी नहीं करती, सच कहूँ तो मैं खा लेती हूँ, ऐसा नहीं कि मैं बैठी रहूँ ये नहीं खा रहा तो इनको भी भूख नहीं है तो ये मना कर रहे हैं, तो मुझे तो भूख लगी हुई है तो मैं खा लेती हूँ। साथ में मैंने पानी ले लिया है। और खाना देख के तो उसके बाद मेरे चेहरे पे जो खुशी है उसका तो कोई ठिकाना ही नहीं होता। ये हमेशा कहते हैं खाना देख के तो सब कुछ भूल जाती है। तो बस हमने ये सिंपल सा अपना खाना बनाया है आज का। तो सबसे पहले मैंने जो है पानी पी रही हूँ यहाँ पर कि आराम से बैठ के पहले मैं पानी पीती हूँ, फिर मैं अपना खाना खाऊंगी। और अभी देखूँगी मैं अनुपमा सीरियल। और जब से यहाँ पे टीवी लग गया है ना, जब से मम्मी घर से लेके आए, तो हम जो खाना ना यहाँ पर ही खाते हैं बेड पे। अब हमारा वहाँ पे बेडरूम में बैठना हमारा बंद हो गया है, खाना खाना यहीं पर खाते हैं हम। और आप लोगों का होई अष्टमी का व्रत कैसा रहा, कैसा रहा पूरा दिन? मेरा तो बहुत ही अच्छा रहा है, बस बीच में थोड़ी सी नोक-झोंक हो गई है। और इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड करती हूँ, मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी को बाय बाय। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और मेरी वीडियो को बहुत सारा प्यार देना।